कूटनीति के रास्ते कटेगी चीन की लाइफलाइन, उसकी उखड़ जाएगी सांसें। अंतर्राष्ट्रीय फलक पर अलग थलग पड़ जाएगा ड्रैगन। बुनियाद बुलंद है, अंजाम भुगतने को तैयार हो जाए चीन। चीन के खिलाफ दुनिया लामबंद है। भारत ने कूटनीति के जरिए चीन को घेरने का काम तेज कर दिया है। समर्थन चौतरफा मिल रहा है। गलवान में हिंसक झड़प के बाद दुनिया भर के देश भारत के साथ हैं। अमेरिका, फ्रांस, रूस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, वियतनाम, ताइवान समेत दुनिया के कई मुल्क भारत की नीति को जायज ठहरा रहे हैं, वहीं चीन को कोस रहे हैं।
ज़रूर कूटनीतिक सफलता कहा जा सकता है, मगर सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि चीन के साथ जो हमारा मसला है ये जारी रहेगा और वैसे ही हमारा ये कूटनीतिक प्रयास भी जारी रखना चाहिए। हर रोज़ हर वक्त हमें कोशिश करना पड़ेगा, सिर्फ बड़े देशों के साथ ही नहीं मगर छोटे देशों के साथ भी, हमारे जो बगल वाले देशों के साथ भी हमें ये प्रयास जारी रखना चाहिए।
चीन अमेरिका के साथ ट्रेड वॉर से शुरू हुई जंग में वुहान वायरस ने आग में घी डाला है। अमेरिका लगातार चीन पर हमले कर रहा है, वहीं अमेरिका भारत के समर्थन में आवाज बुलंद कर रहा है। हाल ही में चीन के 59 ऐप बैन करने के भारत सरकार के फैसले को अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने जायज ठहराया, जिसके बाद चीन बिलबिला गया। माइक पॉम्पियो झूठ फैलाते रहते हैं और लोगों को बरगलाते रहते हैं। भारत चीन के रिश्तों में आई तल्खी को देख अमेरिका चीयर लीडर्स की तरह बर्ताव कर रहा है। चीन को सबसे ज्यादा घबराहट अमेरिका से ही नहीं, रूस से भी है। रूस ने तनाव के इस मौके पर भारत को हथियार देने का फैसला किया, जिससे चीन परेशान हो गया। अमेरिका के चलते रूस चीन के साथ मजबूरी में आता है, लेकिन वो चीनियों पर विश्वास नहीं करते। दोस्ती की मिसाल तो फ्रांस ने कायम की है। चीन से तनाव के बीच फ्रांस दुनिया का पहला ऐसा देश है जिसने भारत के समर्थन में अपनी सेना को भी भेजने का ऑफर दे दिया।
जापान रक्षा क्षेत्र से जुड़ी खुफिया जानकारी साझा करने को तैयार है। चीन से तनाव के बीच ऑस्ट्रेलिया ने भारत का समर्थन किया है। चीन के खिलाफ भारत के सख्त रुख के बाद पहली बार आसियान के 10 देश भी चीन के खिलाफ खुलकर सामने आए हैं।
इस समय कूटनीतिक मोर्चे पर दुनिया भारत के साथ खड़ी है। इसे भारतीय कूटनीति की सफलता कही जा रही है।
धोखेबाज चीन पर भरोसा करना अब ठीक नहीं। उसे सबक सिखाने के लिए कूटनीतिक स्तर पर भी जोरदार तैयारी है। यानी मोर्चाबंदी ऐसी होगी कि चारों खाने चित हो जाएगा चीन।